हेलो स्टुदेंट्स आइम डॉक्टर मीनू अर्विन दगरवाल एसोसेट प्रोफेसर इन साइकॉलोजी आज मैं आपको मैजर्स ओफ वेरियबिलिटी याने विचलन के माप के विशय में बताऊंगी इससे पहले हमने जो मैजर्स सीखे थे वो किसके थे सेंट्रल टेंडेंसी के याने केंद्रिय प्रवरति के माप आज हम दो सीखने जा रहे हैं वह कौन से माप है विचलन के माप विचलन क्या होता है हर व्यक्ति दूसरे व्यक्ति से भिन्न होता है एक समू दूसरे समू से भिन्न होता है तो आखिर कितना भिन्न है जो हमारी व् की विन्नता है उन सबके मेजरमेंट के लिए साइकोलोजिस्ट या एजुकेशनिस्ट विचलन के मापों का प्रयोग करते हैं यह विचलन के माप चार प्रकार की होते हैं एक है आपका प्रसार दूसरा है आपका MD या AD MD को हम कहते हैं mean deviation और AD को हम कहते है average deviation तीसरा है QD क्योंकि हम केवल क्यों भी बोलते हैं कई बार दोनों ही सिंबल क्वार्टाइल deviation के हैं क्वार्टाइल deviation QD या Q हिंदी में हम इसको कहते हैं चतोर्थांश विचलन और चौथा प्रकार है SD जिसको कि हम सिग्मा के रूप में भी प्रदर्शित करते हैं SD का full form है standard deviation हिंदी में इसको क्या कहते हैं मानक विचलन ठीक है तो यह क्या थे बदेविचलन के माप measures of variability जिसके चार प्रकार हम लोग पढ़ते हैं पहला है आपका range दूसरा है आपका average deviation या हिंदी में हम कहेंगे मद्यमान विचलन या उसत विचलन ती और हिंदी में range को क्या कहते हैं प्रसार पहला हो गया प्रसार, दूसरा हो गया मद्यमान विचलन या उसद विचलन, तीसरा है आपका क्वार्टाइल डविएशन QD या Q, और हिंदी में हम उसको चतुर्थांश विचलन के नम से जानते हैं, जबकि चौथा हमारा SD, स्टेंडर्ड डविएशन हिंदी में जिसे हम मा मानक विचलन कहते हैं, समझ में आया, चार प्रकारों का अध्यन करेंगी हम इसमें, प्रसार, आसद विचलन, चतुर्थांश विचलन और मानक विचलन, सबसे पहले हम देखेंगे रेंच, हम रेंच को जब हमने Frequency Distribution Table बनानी सीखी दी, तब हमने वहां पर रेंच निकालन है, तोटल जैसे, Highest Score जिसका formula क्या था? Highest Score माइनस Lowest Score यह हम पहले सीख चुके है, इसको हम, Short में क्या लिदेते है, Highest Score यहने, HS, माइनस एलेस किसका फर्मूला है यह रेंज का यह हम पहले सीख चुके हैं कोई भी प्रदत्त है मनली जी मैंने एक प्रदत्त लिया है यहां पर 10 15 10 20 25 15 25 20 17 और 20 तो इस प्रदत्त के अंदर हाइस्ट स्कोर कितना है 25 दोबर आ रहा है लेकिन 25 से ऊपर कोई जंक्या नहीं आ रही है और जबकि इसका लोएस्ट स्कोर क्या है 10 से छोटा मुझे कोई नहीं नहीं आ रहा यानि highest score इस प्रदत्त में हो गया 25 और lowest score 10 तो रेंज कितना निकल कर आ गया आपका 15 यह हम पहले सीख चुके थे highest score minus lowest score प्रसार कर निकालने का formula है ये भी विचलन के माप में से एक माप है ठीक है अब इसके बाद में हम second वाला जो है आपका mean deviation या average deviation सीखेंगे आपको जब हमने केंदरी प्रवरत्ति के माप सिखाये थे तो वहां ये समझाया था कि mean दो मेथड से निकलता है long method short method इस जब प्रदक्त समुही क्रत होता है और एक हमने वहां पर ये भी सीखा था कि ग्रूप्ड डेटा two median sorry three median minus two mean निकल कर mode की गड़ना करते हैं जिसको कि हम crude mode भूलते हैं ठीक है तो यह हमने अंडूप्ड डेटा से सीखा था ठीक उसी प्रकार से जैसे हमने केंदरी प्रवरत्ति में सीखा ठीक उसी तरह से बिचलन के माप में भी दोनों तरह के प्रगत्तों के formula अलग अलग ह कि यह जो आपका ad है qd है और sd है यह हम अंडूप्ड डेटा का भी सीखेंगे और गृप्ड डेटा का भी सीखेंगे तो अब हम प्रसार को सीखने के बाद में अंगृप डेटा का मद्यमान विचलन या उसद विचलन निकालना सीखेंगे यह बिगाड़ देती हूं आप अखे बढ़ रहा है अब हम विच्लन के माप में कौई सा माप सीख रहे हैं अब mean deviation या average deviation जिसको की हम क्या कहते हैं बताईए mean deviation या average deviation हिंदी में हम क्या कहेंगे इसको ओसत विचलन या मध्यमान विचलन देखिए सबसे पहले हमें चाहिए प्रदक्त मैं यहां इस प्रदक्त को लेती हूं प्रदक्त याने x इसकोर्स 10 15 10 20 15 15 20 और 17 और लास्ट है आपका तेज एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नौ दस यह मैंने दस संख्याएं लिए दस अंक लिए प्राप्ता अंक लिए मान लिजी कोई दस बच्चों का दस क्रिक्वेंसी है और उनके इस प्रकार से अंक हमें प्राप्त हूए है हम सबसे पहला step mean deviation में हमें पहले mean निकालना होता है mean का formula हम पहले सीख चुके थे क्या formula है ungroup data का mean equal to sigma x capital upon n यहाँ m का मतलब mean से है sigma याने the sum of x मने scores और n का मतलब number of frequencies देखिए आपका इनका हम जब total करते हैं 10 plus 15 plus 10 plus 20 plus 25 plus 15 इन सब संख्याओं को जोड़ते हैं तो यह हमें 180 प्राप्त हो रहा है upon n कितना है अभी गिनेते मेंने संख्याओं आपकी 10 और जब हमने इसका भाग लगाया तो यह हमारी mean निकल के आ गए और mean की value निकल के आ गए 18 समझ में आ गया सबसे पहले हमने क्या करा सिग्मा एक्स निकाला यह यहां पर जो आना है वो मैं यहां लिए देती हूं सिग्मा एक्स एक्वल टू 180 और mean कितना निकल के आ गया solve करने के बाद में 1818 यहां तक समझ में आया क्या किया है मैंने सिर्फ जो प्रदत दिया हुआ था उसका पहले mean निकाला है इसको हटा कर अब मैं आपको बताती हूं कि mean deviation का ungroup data से formula क्या है पहले तो हम लिखेंगे ad या md कोई भी एक चीज़ लिखेंगे आप ad equal to sigma d और देखिए इसकी दोनों तरफ मैंने इस तरह से बार बनाये अपॉन एंड डी या स्मॉल बनाया है इस डी का मतलब है डेवियेशन और डेवियेशन किस तरह से निकाला जाता है डेवियेशन निकालने का formula होता है capital x minus m यहने जो score है वह अपने mean से जो मीन अभी 18 निकलकर आया उससे कितना विचलित है यह मैंने यहां लिख रखा है sigma x 180 निकलकर आया था और mean निकलकर आया हमारा 18 यहने हर score अपने mean से कितना विचलित है अभी थोड़ी दर पहले मैंने आपको बताया था कि विचलन शीलता के माप है यह विचलन के माप है और विचलन किसी का हर इंडिवीजूल का एक विचलन के माप का प्रयोग करते हैं और विचलन के माप कौन-कौन से पढ़ रहे हैं प्रसार mean deviation क्वाइशन और सेंडर deviation और यहां हम मानक यह मर्द्यमान विचलन या ओसत विचलन का ध्यान कर रहे हैं Capital X यहने स्कोर इसका 10 है मीन निकल के आया 18 यह जो निकल के आ रहा है वह के कहलता है डी deviation कितना निकल के आ गया यह माइनस 8 इसी तरह से आप करते चले जाएए 15-18 10-18 20-18 25-18 15-18 25-18 25-18 25-18 20-18 17-18 17-18 और 23-18 सॉल्व करते जा रहे हैं हम डी निकालते जा रहे है 15 में से 10 यह हम निकाल चुके थे माइनस 8 यह कितना आएगा माइनस 3 फिर माइनस 8 फिर 2 15 में से 18 गए तो 7 फिर माइनस के तीन फिर यहां पर 7 यहां 2 माइनस 1 और 18 तेईस में से गटाए तो 5 अब देखिए अब हमें हमें निकालना क्या है हमें निकालना है formula के साथ सिंग्मा day 27 इस बार का क्या मतलब होता है वह मैं आपको बताती हूं यह बार यह कहता है किछ आप सिंग्मा करें यहने जब आप दसमप निकालें यानि कि अप टोटल करें तो प्रस माइनस के चिन्नों का ध्यान नहीं रखे यानि कि हमको simply plus minus का बिना ध्यान रखे हुए संख्याओं को जोड़ना है और वो जो निकल के आएगा वो क्या निकल के आ रहा है सिग्मा डी बार ठीक है कितना निकल के आ रहा है देखते हैं जोड़कर 8 और 3 11 और 8 19 20 21 और 7 28 29 31 और 7 38 49 40 41 और 5 46 जब हमने plus minus के चिन्नों का ध्यान नहीं रखा तो हमारी वेल्यू सिग्मा डी के क्या निकल के आ रहा गई 46 46 फॉर्मुला सिग्मा डी निकल के आ गया आप 46 अपॉन एंड कितना है 10 जब आपने इसको 10 से डिवाइट किया तो वेल्यू के आ गई 4.6 4.6 क्या निकल के आ गया यह जो प्रदत्त था इसका अधियमान विचलन इसका औसक्त विचलन इसका मीन डेविएशन एवरेज डेविएशन एम्डी या एडी किसी भी नाम से अपने इसको जानते हैं एक बार फिर से बताती हूं आपको इसके steps याद हो अन्गुरूप डेटा में हम जब मीन निकालते हैं मीन डेविएशन नि क्या करते हैं capital X minus M यानि कि हमारे पास capital X तो है scores तो हैं लेकिन mean नहीं है mean का formula अर्ग्रोप्रेटर से क्या बताया है mean equal to sigma x opponent sigma x यानि कि इन सारे x का score का जोड़ना और उस total में n यानि जितनी number of frequencies सीज़े उनसे भाग लगाना इस प्रकार हमें mean निकलकर राया 18 और उसको हमको हर score मैंसे mean को घटाते हुए d प्राप्त करना है x minus m x minus m हम करते चले गए और यह हमारी minus की और plus की जो भी difference है वो निकलकर आ गए जिसको कि हम d यान deviation यानि बिचलन के नाम से जानते हैं लास्ट में में formula में क्या चाहिए d का बार, बार का मतलब क्या है कि हमें plus minus के चिन्नों का ध्यान नहीं रखना है इसलिए हमने सारी संक्याओं को एक साथ जोड दिया जोडने के बाद जो value प्राप्त हो गई वो हमारे पास आ गई sigma d bar upon n, number of frequency वही 10 था, जब हमने इसको इससे भाग लगाया, 46 में 10 का डिवाइडिशन करने के बाद हमें value प्राप्त होई 4.6 यानि कि यह जो विचलन है वो अपने मद्यमान से हर frequency लगवक कितनी विचलत है 4.6 Thank you